दोस्तों, आज का जो टॉपिक है ये हमारा कम और आपका बहुत फेवरेट है। बहुत कॉमनली हमारे पास पेशेंट आते हैं upper back pain, lower back pain, neck pain, और उनकी एक स्टेटमेंट और होती है कि लॉन्ग सिटिंग आवर्स की वजह से हो रही है, जब से उन्होंने जॉब करना शुरू किया है तब से हो रही है। अब जॉब तो करना है, जॉब के बिना तो ज़िंदगी चलेगी नहीं, तो अब आपको जॉब भी करनी है और इन चीज़ों के निजात भी पाना है, तो इसमें करना क्या-क्या चाहिए। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Ergonomics. Ergonomics एक बहुत ही ब्रॉड टर्म है। It is basically in a very simple language if we say ergonomics means how good a person fits to the job, यानी कि वो जॉब पे कितना फिट बैठता है, यानी कि उसकी ये जो fitting to the job is not just with relation to the posture he maintains, it is with relation to a lot of things like his rapport with the senior, his rapport with the junior, his ability to do the work nicely, the level और the difficulty level of the task at hand. बहुत सी चीज़ों पे डिपेंड करती है ये सब चीज़ें। तो दोस्तों, हम Ergonomics के इतने वाइड वेरिएशन से नहीं, हम सिर्फ एक इसकी एक एस्पेक्ट को देखेंगे कि how you should carry out work, that is posture in which you do the work. And इस पे भी यानी कि बहुत सारे अलग-अलग तरह के क्लास ऑफ वर्कर्स होते हैं, जिन कुछ क्लास ऑफ वर्कर्स होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा चलना फिरना पड़ता है। हम इसमें सेडेंट्री वर्कर्स को आज फोकस करेंगे, यानी कि when you sit and work आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों, what is posture? Posture is basically the attitude of the body. It is arrangement of your body parts to carry out certain activities. जैसे कि आपने कमेंट्री में बड़े कॉमनली सुना होगा, what a straight drive by Sachin Tendulkar, what a posture he attained to hit that drive. Now इन्होंने जो अपना स्टांस लिया जिसमें कि उनकी एल्बो उनकी शिन के साथ आई, उनका swing of the bat, this is all related to posture. So आज हम बात करेंगे सेडेंट्री वर्कर्स के Posture के बारे में कि उनको 10-12 घंटे बैठे रहना पड़ता है स्क्रीन के सामने, तो उनको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए ताकि उनको upper back pain, nape of neck pain and lower back pain की संभावना कम हो जाए। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़, जब आप बैठते हैं आपकी lower back and the glutes region should be touching the back support of the chair and आपका पूरा बैक चेयर पे सपोर्टेड होना चाहिए। This is prime thing जिसमें कि लोगों को लगता है कि सीधा बैठना is sitting upright like this, it is not so. आप इस तरह से बहुत लंबा बैठ ही नहीं सकते। जब भी आप बैठते हैं your hip and glutes should touch the back support and पूरा बैक सपोर्ट लेके आपको सीधा बैठना चाहिए।
Your chair should be a little close to the table, बहुत दूर नहीं रखना चाहिए। आप इसे दूर रखेंगे तो आप you will always have the tendency of leaning forward and work like this. तो स्ट्रिक्टली अवॉइड these things, थोड़ा पास रखना ताकि आपको झुकने की ऑप्शन ही ना रहे। It is basically eye sight which maintains the posture of the back, तो इसीलिए थोड़ा पास रखना आप स्क्रीन अच्छा रहेगा आपके लिए। जब आप बैठते हैं आपकी ट्रंक से थाई ऑलमोस्ट 90 डिग्री पे रहनी चाहिए एंड थाई से लेग ऑलमोस्ट 90 डिग्री पे रहनी चाहिए। This is almost, ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, आप थोड़ा एक्सटेंड भी कर सकते हैं, थोड़ा बैक भी ले सकते हैं, ओवरऑल चीज़ें सपोर्टेड रहनी चाहिए। फिर आता है दोस्तों हमारी स्क्रीन। हमारी स्क्रीन हमारे आँखों के सामने कैसे रहनी चाहिए। यूजली हम इस पर रिकमेंड करते हैं कि जो लैपटॉप की स्क्रीन का अपर बॉर्डर है ये आपके आई लेवल से थोड़ा नीचे रहना चाहिए। बहुत लोग इसमें गलती क्या करते हैं कि लैपटॉप की हाइट बहुत बढ़ा देते हैं, उनको लगता है कि ये इस तरह से ऊपर की तरफ देखना is a good posture. No, जब भी आप कभी थिएटर जाते थे पहले, जिसमें कि नीचे की सीट होती थी, एक ऊपर की सीट होती थी, आप हमेशा प्रेफर करते थे कि आपको पीछे की ऊपर की सीट मिले ताकि आपकी आई साइट थोड़ी नीचे की तरफ देखते रहे एंड आप जब तीन घंटे के बाद थिएटर से निकलते हैं तो गर्दन में पेन नहीं होती। कभी कोई बहुत हिट मूवी आ गई, आपको बहुत भीड़ भाड़ में टिकट लेना पड़ा और आपको फ्रंट की सीट मिल गई, हमेशा आपने रियलाइज़ किया होगा कि जब भी हम तीन घंटे के बाद बाहर निकले हैं हमने ऐसे करके मूवी पूरी तीन घंटे देख ली और हमारी गर्दन में दर्द हो रही होती थी। तो इसीलिए हमारी eye sight should always face a little down and upper border of the laptop अगर आपके आई लेवल से थोड़ी नीचे है तो ये पॉस्चर अपने आप मेंटेन हो जाती है। आपकी लैपटॉप की स्क्रीन थोड़ी सी टिल्टेड अपवर्ड्स होनी चाहिए ताकि आप डायरेक्टली उसको देख सकते हो। इस पॉस्चर के बाद आता है दोस्तों अ गुड ergonomic chair. बहुत अच्छे अच्छे चेयर आते हैं दोस्तों जिसमें कि आपकी बैक पूरी सपोर्टेड रहती है, थाई सपोर्टेड रहती है। इसमें सिर्फ एक चीज़ पे मैं स्ट्रेस डालूंगा कि आपकी थाई सपोर्ट यानी कि जो सिटिंग लेंथ होती है चेयर की वो अच्छी होनी चाहिए। जितनी कम sitting length of the chair उतनी कम थाई सपोर्ट एंड बैक पे स्ट्रेस ज़्यादा पड़ती है। तो इस पर हम लोग सिर्फ एक चीज़ रिकमेंड करते हैं कि आपकी जो चेयर की सिटिंग लेंथ होती है, जो आप जिस पे आपकी basically glutes and thigh rest करती है, उसकी लेंथ अच्छी होनी चाहिए। वो almost 80% of the thigh cover करनी चाहिए। नहीं तो जितनी कम चेयर की विड्थ रहती है इतनी ज़्यादा थाई, इतनी ज़्यादा बैक पे स्ट्रेन पड़ती है because of a lesser thigh support. तो ये थोड़ा ध्यान रखना चाहिए एंड आपकी back support of the chair through and through back को सपोर्ट करनी चाहिए एंड स्टेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए चेयर पे। इन सब के बाद दोस्तों आता है कि आपको कितने समय तक लगातार काम करना चाहिए। तो दोस्तों frequent breaks is another very important thing you should keep in mind.
You should get up from your chair preferably every 45 minutes to one hour. हर 45 मिनट से एक घंटे पे आपको एक बार उठ जाना चाहिए। यूजली क्या होता है, आप बहुत कंसंट्रेशन के साथ जब काम कर रहे होते हो, जब आपकी वर्कलोड बहुत हेवी होती है तो आपको ध्यान नहीं रहता। तो कुछ अलार्म सिस्टम आते हैं, आप हर घंटे पे अलार्म लगा के उठ सकते हो। एंड उठने का मतलब ये नहीं कि आपको 10 मिनट का ब्रेक लेना है, just one to two minutes of roam around, come back and sit again. इससे आसपास की ऊपर से नीचे तक की सारी मांसपेशियां एक बार मूव अराउंड हो जाती है, मूव हो जाती हैं, तो इसमें स्टिफनेस होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो दोस्तों, frequent breaks is another indispensable thing you should follow. इसके बाद दोस्तों, mobile phones. आपने बहुत कॉमनली देखा होगा लोगों को इस Posture में अंदर गर्दन की तरफ नीचे टिल्ट करके लोगों को सर्फिंग करते हुए, लोगों को गेम खेलते हुए, it is a very bad posture. Research prove कर रखी है कि जितनी आपकी गर्दन धीरे धीरे बेंड होते रहती है आगे की तरफ, इतनी ज़्यादा नेक मसल्स में फोर्स बढ़ते जाती है एंड आपकी गर्दन की पेन बढ़ती है इन चीज़ों से। तो जब आप कुछ mobile फ़ोन यूज़ करते हो, आप कोई बुक पढ़ते हो, you should keep it upright, सीधा रखना चाहिए एंड सीधा रख के आपको देखना चाहिए, जिसमें कि गर्दन की टिल्ट नीचे की तरफ नहीं होनी चाहिए। लास्ट आता है दोस्तों Sleeping Posture. आप जब सोते हो, बहुत कॉमनली हमने सुना है कि हमारे गर्दन में दर्द हो गया, हमें किसी ने बताया कि तकिया हटा देना चाहिए। It is a very bad rule. तकिया हमेशा लगाना चाहिए। तकिया बहुत मोटा नहीं, बहुत पतला नहीं, ठीक ठाक सा तकिया होना चाहिए and it should come up to nape of your neck, गर्दन तक आनी चाहिए। It should support your neck while sleeping. जब आप सोते हैं, आप सीधा सीधा सोए, फिर आप राइट या लेफ्ट लैटरल Posture में सो सकते हैं। आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि आपको पेट के बल यानी कि उल्टा नहीं सोना चाहिए। उल्टा सोने से again upper back, nape of neck, shoulder, तीनों जगह की मसल बहुत ज़्यादा स्ट्रेन पे रहती है। एंड मॉर्निंग में आप कभी उल्टा सो के नोटिस किए होंगे कि कभी गर्दन दर्द कर रही है, कभी शोल्डर दर्द कर रही है, तो उल्टा सोना is again a very bad posture. तो आपको तकिया लगाना चाहिए, फर्म मैट्रेस पे सोना चाहिए एंड सीधा लेट के आप राइट या लेफ्ट करवट ले सकते हो। इन सब के साथ थोड़ी Exercises का रोल बहुत है। Exercises वो भी थोड़ी, यानी कि नेक मसल के लिए इतनी सिंपल एक्सरसाइज कि simple extension and flexion of the neck, looking around left and थोड़ा सा रोटेट करते हुए राइट। ये सिंपल सी एक्सरसाइज आप एक ट्रैफिक लाइट के 30 सेकेंड के ब्रेक पे भी कर सकते हो। ये इतनी सिंपल एक्सरसाइज है। इसको करने से भी आपकी नेक मसल स्पाज्म में नहीं जाती है एंड आपको इन चीज़ों से जूझना ही नहीं पड़ेगा। लास्टली दोस्तों, ठंड का मौसम थोड़ा आ रहा है, ठंड की वजह से भी मसल की टेंडेंसी होती है थोड़ी स्टिफर साइड में जाने की, तो आपको अपने आप को थोड़ा warm रखना चाहिए। If possible थोड़ी नेक के अराउंड आपको कुछ स्कार्फ या फिर मफलर लगाना चाहिए। इन चीज़ों से भी आपकी neck muscle and lower back की मसल स्पाज्म में नहीं जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर आपकी कोई भी क्वेरी होती है, आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखिए, हम उसे ज़रूर रिप्लाई करेंगे। धन्यवाद।
Do like, share and subscribe and press the bell icon. Thank you.